Welcome back, आप देख रहे हैं आर पार की टक्कर।
सर मेरा सवाल निशान सर से है, इन्हें हर चीज़ में प्रॉब्लम है, एनआरसी उससे प्रॉब्लम, एनपीआर सर उससे प्रॉब्लम, ट्रिपल कानून उससे प्रॉब्लम, और सर तीन सौ सत्तर उससे प्रॉब्लम। मतलब सर इस देश को ये समझते क्या है कि क्या धर्मशाला है, कोई भी आए कोई भी रहे, सर कहीं विदेश में भी जाएंगे वहाँ भी कार्ड दिखाना पड़ता है, लेकिन जब देश की बात आती है उस पर कोई भी अपना डॉक्यूमेंट दिखाने के लिए तैयार ही नहीं है सर।
नहीं, नहीं, ये आजकल बड़ा माहौल बन गया।
बहुत अच्छा सवाल, मैं जवाब देना चाहूँगा।
आ, कविता भी आ गई, हम कागज नहीं दिखाएंगे, हम कागज नहीं दिखाएंगे। लेकिन सच बात यह है कि आपको अगर मोबाइल फोन की एक चिप भी चाहिए ना, उसके लिए भी कागज दिखाने पड़ते हैं। वहां पर लाइन में लगकर कागज दिखाते हैं।
ठीक है, अब बहुत अच्छा सवाल है बेटा आपका, मैं जवाब देना चाहूँगा अगर ये अलाउ करे तो।
एक एप्पल का फोन लेते हैं ना, उसके लिए भी कागज दिखाने पड़ते हैं। बोलिए,
आ, आंसर दो पार्ट में है। पहली चीज़ कि मुझे हर बात से प्रॉब्लम है, ये आपका सोचना जो है वो इसलिए है क्योंकि आप ये नहीं मानते शायद कि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। आपको अगर एक ही पहलू देखना है तो देखें, ठीक है, जवाब दे रहा हूँ ना कि अगर एक ही पहलू देखना है तो देखते रहें, मैं दूसरा पहलू हमेशा दिखाता रहूँगा, मैं हमेशा दिखाता रहूँगा, टोकिए मत, मैं हमेशा दूसरा पहलू दिखाता आऊँगा चाहे किसी की भी सरकार हो।
उनका सवाल है। जी जी, वो तो सब कुछ देख के आ रहे हैं, युवा है ये। ठीक ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल आप, आप दोनों पहलू दिखाते रहिए, मैं सवाल लेता हूं।
पहली बात। दूसरी बात
जी जी बोलिए, सवाल क्या है?
बिल्कुल दिखाऊंगा,
सर अभी आपने कहा था कि अमित शाह जी ने गड्ढा बना दिया और तो मेरा प्रश्न ये है कि घूम फिराकर हमेशा मुस्लिम्स या फिर मुस्लिम जनता के पेट में क्यों दर्द होता है, चाहे जो भी हो,
ये अंसार, अंसार रजा, ये सवाल आपके लिए है। मुस्लिम जनता नहीं, मतलब मुस्लिम स्कॉलर की बात आप कर रहे होंगे।
मैम ऐसी बात मत कहिए।
जी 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 जी
ये बात ठीक है वैसे आपकी बात ठीक है कि हिंसा वहीं वहीं हुई है, हिंसा वहीं हुई है और इनके भड़काने की वजह से हुई है।
हमेशा
आम मुस्लिम जनता नहीं भड़क करती है
जी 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 ए, ए, ठीक है, आपसे सवाल नहीं पूछा, अंसार रजा से।
तो ऐसा क्यों होता है?
जी जी जवाब जवाब।
और जवाब दे नहीं पाएंगे।
देखिए मैं एक बात बता दूं आपसे, ना तो मुसलमानों को इसमें कोई प्रॉब्लम है और मैं तो देश के सौ करोड़ हिंदुओं का एहसानमंद हूं कि इस मामले में वो हमारे साथ खड़े हुए हैं। हमें संविधान बचाना है, हमारे पेट में कोई दर्द नहीं है ना देश के।
आपके पेट में क्यों दर्द है? आपने अभी बोला अमित शाह के लिए इतनी बड़ी बात,
हम क्या करें, हमें संविधान बचाना है। और ये जो लोग सड़कों पर उतरे हैं, सुनिए, संविधान कुचला जा रहा है अमित शाह के जरिए।
तो अमित शाह संविधान को नहीं बचा रहे,
मैं फिर कह रहा हूं कि संविधान कुचला
नहीं मानते ये लोग, ये
वही तो सवाल है उनका।
जा, वो नहीं माने ना, ये तो वक्त आने पर भाई साहब जो कुछ होगा सब सामने आ जाएगा।
भड़काना है, ये नेशनल टेलीविजन पे भड़काना है, ये ये भड़काना है
जी जी जी,
देखिए
नेशनल टेलीविजन।
एक और सवाल, ए, ए, एक और सवाल, आप, आप
यहां आप खुश इसलिए हैं, एक अमित, अमित, अमित जी
नहीं ये गलत, ये नहीं जाएगा,
सवाल।
आज खुश इसलिए हैं कि देखो अमित शाह के जमाने में मुसलमान कितना
नहीं नहीं नहीं, ये अमीश, अमीश ये सब, अमीश ये
जी जी
डरा हुआ है,
नेशनल टेलीविजन
जी, ऐसा
बस ये दिखाया
पे।
ये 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 भड़काने का काम ना करें।
जा रहा है और कुछ नहीं।
मैं
आई
कोई मुसलमान
एक सेकंड, एक
ऑब्जेक्टेड, आई
नहीं डरा हुआ,
सेकंड, एक
ऑब्जेक्टेड, ये भड़काने का काम है।
कोई मुसलमान नहीं डरा हुआ है,
सेकंड, अमीश, अमीश,
यही, यही सवाल पूछा, यही आप कर रहे हैं दोबारा, यही वही कर रहे हैं आप दोबारा।
कोई नहीं डरा हुआ है, कोई डरा हुआ नहीं है, कोई
अमीश, अमीश,
ये गलत है।
डरा हुआ नहीं है।
ये हिंदू मुस्लिम हर डिबेट को बना देना
मैं एक सेकंड, एएमयू की धरती पर कब्र
एक
वो हमारी बहस
खुदेगी और
सेकंड, एक सेकंड, गौरव, गौरव एक
नहीं थी, अच्छी बात
इजाजत करता हूं।
सेकंड, गौरव एक
नहीं।
और संविधान,
सेकंड, गौरव एक सेकंड।
खंडन कर दिया मैंने, खंडन कर दिया, हप नहीं, ये नहीं, बदतमीजी नहीं, बदतमीजी नहीं, बदतमीजी नहीं, ये नहीं, ये नहीं चलेगा, नहीं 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 नहीं।
संविधान कह रहा बचाएंगे, वो संविधान बचाओ जाकर, एएमयू जाकर संविधान बचाओ, एएमयू जाकर के संविधान बचाओ, एएमयू जाकर के संविधान बचाओ। यहाँ सड़क पे आने की बजाय वहां पत्थर
गलत बात है, नहीं
आप
मारो उसको,
इस तरह के बयान नहीं
क्या यहाँ भट्टा खोदने
जिसने,
होने
आए हैं क्या? फिर
जिसने ये
चाहिए चाहे।
यहाँ भुट्टा खोदने आए हैं?
नारा लगाया उसको पत्थर मारो जाकर के,
जिसने किया वो गलत किया,
जिस
सवाल, सवाल, सवाल,
सीधी एक
मारो ना पत्थर जाकर
सवाल, अगला
बात, हम क्यों मारे?
के।
सवाल, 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 सवाल,
क्यों
फिर हमें भी टुकड़े टुकड़े
एक सवाल, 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 अपनी बात को रखिए, बात को रखिए। जी जी जी,
जो लोग वहाँ पे दंगा कर रहे हैं उनमें आधे से ज़्यादा लोगों को पता ही नहीं है कि ये कानून है क्या।
उनकी क्या बात करते हो? फरहान अख्तर को ही नहीं पता किस पे कर रहे हैं।
तो सर मेरा सवाल ये है, अगर गवर्नमेंट इसको एक्ट बनाने से पहले लोगों को इन्फॉर्म करती इसके बारे में, तो क्या ये इतना आज हमारे को इतना हंगामा क्यों है
अच्छा सवाल,
ये तेरे नहीं देखना पड़ता।
इस विषय पे यहाँ पे डिबेट करने की ज़रूरत पड़ती सर?
शानदार सवाल, शानदार सवाल, जवाब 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 जवाब। मैं फिर आपके ले रहा हूं सवाल।
मेरे भाई, ये जो सवाल है इसके पीछे का जो उत्तर मैं दे रहा हूं ये सुनिए।
जी जी जी,
2016 में एक जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बनी है, आपको मालूम है सुझाव के लिए पूरे देश से पूछा गया और 6000 संगठन और नागरिकों के जो सुझाव आए वो उस पार्लियामेंट्री रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि किस किस ने दिया, और उसके बाद भी जागरूकता अभियान चलाया सरकार ने बताने के लिए कि क्या कानून है।
ठीक है। अगला अग, पर समझाते बेहतर ढंग से। सवाल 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 सर, जी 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 जी, सवाल क्या है?
आ, मेरा सिर्फ एक सवाल है क्योंकि आ, पिछले कुछ सालों से एक बात कंटिन्यूस I mean हर कोई फेस कर रहा है, कोई भी मुद्दा हो, कोई भी टॉपिक हो, उसे हमेशा हर वक्त में हिंदू मुस्लिम का रंग क्यों दिया जा रहा है? क्या ऑपोजिशन ये चाहता है कि मुस्लिम अपीजमेंट या मुस्लिम तुष्टिकरण के नाम पे या माइनॉरिटी तुष्टिकरण के नाम पे मोदी या बाकी गवर्नमेंट से वो लड़ सकता है? उन्हें क्या लगता है कि जो हमारी हिंदुस्तान की पब्लिक है इतनी बेवकूफ़ है? I mean कि they can get away with it.
ये ये okay Nishant, Nishant, now the thing is this, देखिए आप अपीजमेंट उस लेवल की है कि समाजवादी पार्टी के एक नेता कहते हैं कि हम पेंशन देंगे आंदोलनकारियों को। प्रियंका गांधी वाड्रा कहती हैं, जा रही हैं वो तो आ, उन लोगों के घर जो आंदोलनकारी हैं उनके घर जा रही हैं, और जो जेल गए उनके भी घर जा रही हैं, और उनकी पार्टी कह रही है कि हम इनको शहीद का जो जो जिनका निधन हो गया उनको हम शहीद का दर्जा देंगे। तो अपीजमेंट किस कदर पे होगी, किस लेवल पर होगी?
देखिए देखिए जो सवाल उठकर के आया बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उन्नीस सौ उन्नीस सौ सैंतालीस से इस देश में हम लोग देखते हैं सरकार किसी की भी रही हो, जो आप तुष्टीकरण की बात कर रहे हैं, अगर सबका एक्चुअली जो पहले चलता था अब नहीं चलता है, लेकिन सबका साथ लेकर के, चाहे वो रेलवे में नौकरी देना हो, पुलिस में नौकरी देना हो, या फिर एजुकेशन के मामले में आगे चलना हो वगैरह, सबका साथ, सबको नौकरियां दी जाती थी, काम दिया जाता था।
जी जी जी, यही सवाल है, जवाब। तो अब क्या हो रहा है?
अब मैं आ रहा हूँ सर उस पर। अब आप जो समझते हैं तुष्टीकरण, तो ये जो आरएसएस की थिंकिंग है ना कि मुसलमानों के खिलाफ की, और आरएसएस की थिंकिंग है, गुरु गोलवालकर को पढ़िए जो ये नहीं बताएंगे, तो उस वजह से चलते हुए इन्होंने हथियार बना रखा है कि भाई कांग्रेस है या दूसरी पार्टियां, वो मुस्लिम तुष्टीकरण कर रही नहीं कर रही, उनको हिंदू ज्यादा वोट देते हैं मुसलमान से, तो तुष्टीकरण किस बात?
दस सेकेंड, ठीक है। Avnijesh Awasthi, Avnijesh Awasthi, ये सब कुछ आरएसएस की थिंकिंग को लेकर कर रहे हैं, यानी आप मानिए एनपीआर का कोई लेना देना नहीं है, सीए का कोई लेना देना नहीं है। आपने तो खुद ही मान लिया कि सब कुछ आरएसएस के विरोध के अंदर है।
मैं अगर चाहें तो मैं गुरु गोलवलकर जी के बारे में, जिसके बारे में बात बता रहे हैं, मैं उसमें से पढ़ के भी सुना सकता हूँ कि गुरु जी ने कहा, आरएसएस के जो द्वितीय सरसंघचालक थे और अभी स्वयं वर्तमान सरसंघचालक मोहन भागवत जी ने कहा कि ऐसा कोई हिंदुत्व नहीं है जिसमें मुस्लिम के प्रति या किसी भी अन्य संप्रदाय के प्रति कोई भी घृणा का भाव रखता हो, ऐसा कोई हिंदू नहीं हो सकता।
Avnijesh Awasthi जी।
ये सिर्फ लगातार अपने निहायत स्वार्थों के जब पूरे नहीं होते तो किस पे आरोप लगाना, हर चीज़ के लिए आरएसएस पे आरोप लगाना, हर चीज़ के लिए आरएसएस पे आरोप लगाना और पता नहीं क्या क्या आरोप लगाना। मैं कहता हूँ आरोपों का जवाब नहीं देती आरएसएस, सवालों का जवाब देती है।